हाई फ्रेंड्स वेलकम टू टैलेई डिडिटल क्लास दोस्तों आज फिर मैं आपका इस चैनल में स्वागत करता हूँ कि आज १िडियू लिक्ष्र में में आपको बताना वाला हूं कि अगर बी कॉम हो बी भीची हो एलएल भी हो या किसी वी सीद्वूमर्ण किसी भी डिगरी का गुजरात अगर दिश मैं कर लेकर Okein करती हैं या किसी यहां पर आपको सर्च करना है नीचे जाएंगे आप यहां पर बहुत सब वेबसाइट खुल याईगी आपको यहां पर जाने गुजराथ युनिवरसिटी यहां पर आप जैसे भी क्लिक करेंगे यह दिख रहा होगा आपको गुजराथ युनिवरसिटी यहां पर आपको क्लिक करना है तो यह वेबसाइट गुजराथ युनिवरसिटी की ओफिसियल वेबसाइट यहां पर खुल कर आजाएगी यह देखिए यह ओफिसयल वेबसाइ तो आपको आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको यह है जो भी होगा वह यहां से देख सकता है यह दिख रहा होगा आपको admission admission जैसे ही अभी 12 का कुछ थोड़े समय में 12 का examination का result declare होना है तो आप यहाँ पर जा कर चेक कर सकते हैं और यहाँ पर syllabus syllabus अगर आप कुछ देखना चाहते हैं कोई किसी भी डिगरी का तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं इसके बाद all question papers all question papers आप यहाँ पर जा कर क्लिक करकर देख सकते हैं गुजात university अपना old paper upload करती रहती है इसके बाद admit card अगर किसी भी का डिगरी का admin card अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर लिखा होगा regular candidates और उपर है external candidate अगर आप जो भी external हो या regular हो आप वहाँ से जाकर check कर सकते हैं इसके बाद में result की बात करूँ तो यह result आप जाकर check कर सकते हैं यह आपको दिखता होगा result इसके बाद इबुक्स अगर आप इबुक्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस lecture में हमने देखा कि अगर किसी भी result हो या examination का जो schedule हो इबुक्स हो वगर हम देखना चाहते हैं तो कैसे देख सकते हैं उसके बार में आज का इस लेक्चर था यह यहां पर जो भी गुजात university के अपडेट जो भी होगी वो यहां पर आपको दिख रही होगी तो आज के इस video लेक्चर में हमने जाना अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजुना आतामेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेसंस आपको मिलती रहे चलिए दूस्तों मिलते हैं